हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। कैसे हैं दोस्तों? मैं बहुत ही बढ़िया हूं और उम्मीद है आप लोग भी अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे लीवर के बारे में। लीवर हमारी बॉडी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है और करीब-करीब सभी फंक्शंस में इसका किसी ना किसी लेवल पर रोल होता है। जो भी हम खाना खाते हैं वो डाइजेस्ट भी लीवर करता है, जो हम फैट खाते हैं उस फैट को एब्जॉर्ब करने का, उसको पचाने का काम भी लीवर करता है। जो खाना हम खाते हैं उसको फाइनली मतलब एब्जॉर्बेबल फॉर्म में बनाने का काम भी हमारा लीवर करता है और खाना खाने के बाद जो toxins बन जाते हैं उनको एलिमिनेट करने का काम भी लीवर करता है। सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गन है हमारी बॉडी के अंदर और इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो अगर कभी आपके लीवर में कोई डैमेज हो जाता है या कोई लीवर की बीमारी आपको लग जाती है तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, क्योंकि सिर्फ digestion ही नहीं और भी बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं जो कि लीवर से एसोसिएटेड होते हैं। तो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम अपने लीवर का स्पेशली ध्यान रखें। और आज की इस वीडियो में मैं जो आपसे बात करने वाला हूं वो बारह ऐसे लक्षणों के बारे में बात करने वाला हूं जो कि शुरुआती दौर में हमें देखने को मिलते हैं अगर हमारे लीवर के अंदर कोई डैमेज होना शुरू होता है तो उस केस में। तो इस वीडियो में बने रहिएगा बिल्कुल एंड तक। अगर आपका लीवर ऑलरेडी हेल्दी है तब भी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इन सभी चीज़ों के बारे में जानना, ताकि आप सही समय पे अगर खुदा ना खास्ता कभी आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो उस केस में इन चीज़ों को पहचान सके। और अगर आप ऑलरेडी कोई लीवर के पेशेंट हैं तो उस केस में तो खैर कोई कहने वाली बात ही नहीं है, आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करने जा रहा हूँ। लेकिन शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार कंसिडर ज़रूर करिएगा सब्सक्राइब करने का, क्योंकि आने वाले टाइम में भी इस तरह का कंटेंट आपको ज़रूर देखने को मिलेगा जो आपके काफ़ी काम आएगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला और सबसे कॉमन लक्षण जो देखने को मिलता है liver disease के केस में वो है लॉस ऑफ एपेटाइट। यानी अगर आपकी भूख कम हो गई है या भूख बिल्कुल ख़त्म हो गई है तो वो एक लक्षण है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्रोमिनेंट कि आपके लीवर में देखिए कोई ना कोई प्रॉब्लम शुरू हो रही है। लीवर हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का किंग है। लीवर ही वो एक ऑर्गन है जो कि digestion में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रोल है वो प्ले करता है। तो अगर आपके लीवर में कोई भी प्रॉब्लम शुरू होगी तो उसका सीधा असर पड़ेगा आपकी भूख के ऊपर। तो अगर आपकी भूख कम हो रही है तो उस केस में आपको ज़रूर सोचना चाहिए कि कहीं ये भूख आपकी आ, मतलब लीवर की प्रॉब्लम की वजह से तो नहीं हो रही है।
और बहुत मुमकिन है कि लीवर की प्रॉब्लम की वजह से ही ये भूख आपकी कम हो रही हो। वैसे तो और भी देखिए बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, कई बार कुछ साइकोलॉजिकल रीजंस भी हो सकते हैं, कई बार कुछ स्ट्रेस में भी आपको ऐसा फील होता है, कई बार डिप्रेशन के केस में भी होता है, लेकिन सबसे कॉमनली जो ये चीज़ देखी जा रही है भूख कम होने की, वो देखी जाती है आपके लिवर डैमेज के केस में। दूसरा एक सिम्टम है जो काफ़ी अनकॉमन है और यूजुअली लोगों को पता ही नहीं है कि ये आपके लिवर से भी एसोसिएटेड हो सकता है, वो है इनकंसिस्टेंट स्लीप पैटर्न। यानी आपकी नींद में कोई ऐसा खलल पैदा हो जाता है जो कि आपको परेशान करता है, लेकिन आप कभी भी उसको मतलब अपने लिवर से एसोसिएट नहीं कर पाते। आपको ये समझ नहीं आता कि ये नींद जो मेरी गड़बड़ कर रही है वो लिवर से एसोसिएटेड हो सकती है। सबसे पहले इस बात का पता लगा था Egyptian journal of chest disease and tuberculosis, एक जर्नल आता है इजिप्ट में, उसमें एक रिसर्च प्रकाशित हुई थी, रिसर्च पब्लिश हुई थी, जिसमें इस बात का पता लगा। वो लोग एक्चुअली रिसर्च तो कुछ और कर रहे थे, लेकिन उस रिसर्च करते में इस बात को उन लोगों को पता चला, उनके इल्म में आई कि भाई अगर आपकी स्लीप डिस्टर्बेंस हो रही है तो ये आपके लीवर से भी एसोसिएट हो सकती है। तो ये एक ऐसा सिम्टम है जिसको आमतौर पे हमें पता नहीं होता तो निगलेक्ट कर देते हैं। आप कोशिश करते हैं रात को लेट के सोने की, लेकिन नींद ही नहीं आती है। करवट बदलते हैं इधर उधर, कितनी भी कोशिश कर लेते हैं नींद नहीं आती है, समझ नहीं आता कि क्यों नहीं आ रही है, कोई और डिस्टर्बेंस भी नहीं है, कोई ऐसी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी नहीं है, इससे पहले नींद ठीक आती थी। अगर अचानक से आपको लग रहा है कि आपकी जो नींद है उसके अंदर कोई खलल पैदा होना शुरू हो गया है, नींद कम हो गई है, तो ये आपके लिवर डैमेज की तरफ इशारा कर सकता है। इसके लिए भी आपको सोचना चाहिए और अपने लिवर का डायग्नोज कराने के लिए कोई टेस्ट वगैरह आपको कराना चाहिए। देखिए, थोड़ा बहुत चीज़ों को भूलना, मतलब आपने घर की चाबी कहीं रखी और वो भूल गए, गाड़ी की चाबी आप लाए थे पॉकेट में रखी या डेस्क पे छोड़ दी वो भूल गए, इस तरह की छोटी-छोटी चीज़ें भूलना तो ठीक है, नॉर्मल है, सब लोग करते हैं, मैं भी भूल जाता हूँ कभी-कभी। बट अगर कंसिस्टेंटली आप मतलब आपको लग रहा है कि आपकी मेमोरी जो है वो शार्प नहीं रह रही है, आप बार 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 मतलब रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं उनको भी आप भूलते जा रहे हैं, कुछ भी आपसे कहा जाए आपको याद नहीं रहता, आपको चीज़ों को रिकलेक्ट करने में, रिमाइंड करने में प्रॉब्लम लग रही है, आप कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं किसी चीज़ की तरफ, आपको लग रहा है कि यार मेरा दिमाग थोड़ा मतलब सुस्त हो गया है, कमज़ोर हो गया है, तो ये एक रीज़न हो सकता है आपके लिवर डैमेज की वजह से। आमतौर पे इस तरह की चीज़ों को भी रिलेट नहीं करते हम लोग लीवर से, लेकिन ये देखा गया है, रिसर्च से पता चला है कि जो लिवर डैमेज होता है या लीवर में कोई डिजीज़ होती है क्रॉनिक, तो उस केस में आपकी जो मेमोरी है वो शार्प नहीं रहती, मेमोरी लॉस होने लगता है, आपका दिमाग प्रॉपरली काम नहीं करता है।
इसके पीछे एक रीज़न है, वो रीज़न ये है कि जो आपका लीवर है ना, वो toxins को रिमूव करता है बॉडी से, और जब ये toxins रिमूव नहीं होते हैं, अगर आपका लीवर में कोई डैमेज है, लीवर फंक्शन प्रॉपर नहीं हो रहा है, तो उस केस में ये जो toxins हैं ये रिमूव नहीं हो पाते हैं बॉडी से। तो क्या होता है, ये ये जो toxins हैं ये बिल्डअप करने लगते हैं, जमा होने लगते हैं आपके ब्रेन के अंदर, और इसको बोलते हैं हेपेटिक एंसेफेलोपैथी। हेपेटिक एंसेफेलोपैथी तो चलिए बहुत लेटर stages में होता है, उसके तो बहुत सारे और भी डेडली कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं, लेकिन इनिशियल stages में जब ये चीज़ शुरू होती है, जो ब्लड की इम्प्योरिटीज़ हैं, जो toxins हैं, जब वो आपके ब्रेन में डिपॉजिट होने शुरू होते हैं, तो उस टाइम पे आपको ये प्रॉब्लम शुरू होती है जो मेमोरी लॉस वाली। तो अगर आपको लग रहा है कि आपको मेमोरी लॉस होने लगा है, आप अपनी चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, तो ये भी आपके लीवर की तरफ इशारा कर सकता है कि आपके लीवर में कोई ना कोई प्रॉब्लम चल रही है। अगर आपको लग रहा है कि आप हर टाइम थके थके से रहते हैं, काम करने का मन नहीं करता है, कुछ भी करने का, कहीं जाने आने का मन नहीं करता है, दिल करता है बस मैं लेटा रहूं और आराम करता रहूं, ना मुझे ऑफिस जाना पड़े, ना मुझे बच्चों के साथ खेलना पड़े, हर टाइम बस मैं सोता रहूं या लेटा रहूं, तो इस केस में आप अपने लीवर की तरफ ध्यान दीजिए, क्योंकि लिवर डैमेज के केस में हमारी बॉडी की जो एनर्जी है, जो एनर्जी लेवल्स हैं, वो कम होने शुरू हो जाते हैं। क्योंकि हमारी जो लीवर है वो ही एब्जॉर्ब करने का काम करती है, वही डाइजेस्ट करने का काम करती है न्यूट्रिएंट्स को। ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है लीवर का। जो एक्सेस फैट या एक्सेस शुगर्स हम लोग लेते हैं उसको मेटाबॉलाइज करने का, उसको स्टोर करने का भी काम करता है लीवर। तो ऐसे बहुत सारे फंक्शंस हैं एनर्जी को प्रोवाइड करने के लिए जो कि लीवर के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो अगर हमारा लीवर में कोई भी प्रॉब्लम है, लिवर डैमेज हो रहा है, प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा है, तो उसकी वजह से आपको हर समय थकान भी रह सकती है। ये एक बहुत छोटा सा लक्षण है, वैसे कहने में छोटा है और इसको आमतौर पे हम लोग ध्यान नहीं देते, पता भी नहीं चलता कि क्या हो रहा है। लेकिन अगर आपकी बॉडी पे एक इचिंग हो रही है, ड्राई इचिंग हो रही है, खुजाहट की शिकायत रहती है, तो वो एक रीज़न हो सकता है आपके लिवर डैमेज की वजह से। क्योंकि जब लीवर में हमारे डैमेज होता है तो बहुत सारे बाइल सॉल्ट्स होते हैं जो कि हमारे खून के अंदर बढ़ जाते हैं और आगे चलकर धीरे धीरे जब ये बढ़ने लगते हैं तो हमारी स्किन के ऊपर डिपॉजिट होने शुरू हो जाते हैं। आँख से नहीं दिखते हमें, लेकिन हमारी स्किन के ऊपर ये बाइल सॉल्ट्स जो हैं ये जमने शुरू हो जाते हैं और इसकी वजह से इचिंग शुरू हो जाती है। हर टाइम खुजली खुजली खुजली। अगर इस तरह की खुजली आपको हो रही है जिसका कोई ऐसा रीज़न नहीं है, तो वो एक कारण हो सकता है, एक रीज़न हो सकता है, एक लक्षण हो सकता है जो कि इशारा करता है कि आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम हो रही है।
ये लक्षण वैसे बहुत कॉमन हैं और इसको बताने की भी ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है, सब लोग पहचान जाते हैं। अगर आपकी स्किन येलो हो रही है या आपकी जो आंखें येलो हो रही हैं तो वो क्लियर कट सिम्टम है। कोई मतलब अनपढ़ आदमी भी बता देगा कि भाई आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम है, आपको जॉन्डिस हो रहा है। ये भी आपके लीवर की बिगड़ी हुई सेहत की तरफ इशारा करता है। liver disease में आपको वेट लॉस भी हो सकता है और वेट गेन भी हो सकता है, ये दोनों ही प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो अगर अचानक से वेट लॉस होने लगा है या वेट गेन होने लगा है तो इन दोनों ही चीज़ों में आपको सतर्क हो जाना चाहिए कि आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। एक बहुत ही अनकॉमन सी चीज़ है जिसको हम लोग यूजुअली ध्यान नहीं देते, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी देखने में मिलता है कि आपको अगर लीवर में कोई डैमेज है तो उसकी वजह से आपके जो हाथ हैं, ये पाम हैं, ये लाल होने शुरू हो जाते हैं। ये हर टाइम रेड रेड से रहते हैं। आपको लगता है कि यार मेरा शायद हीमोग्लोबिन बढ़ गया, ऐसा आप में भी सोच सकते हैं, लेकिन अचानक से बिना किसी रीज़न के अगर आपके हाथ लाल होने शुरू हो गए हैं, हाथ में आपको लगता है हर टाइम ब्लड भरा रहता है मेरे हाथों में, तो ये आपके लीवर डैमेज की वजह से भी हो सकता है। इसकी तरफ भी ध्यान देना ज़रूरी है। Non alcoholic fatty liver disease अगर आपको हो रही है तो उस केस में आपको एक प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है, स्पेशली अगर आप मर्द हैं तो, जिसको बोलते हैं गाइनेकोमेस्टिया। गाइनेकोमेस्टिया मर्दों की एक प्रॉब्लम है जिसके अंदर जो चेस्ट होता है या ब्रेस्ट आप बोल सकते हैं वो एनलार्ज होने शुरू हो जाते हैं। ये यूजुअली देखा गया है फैटी लीवर के केस में, जो लोग अल्कोहल वगैरह नहीं लेते हैं उसके बावजूद अगर उनको फैटी लीवर हो गया है मर्दों को, तो उनके अंदर ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है गाइनेकोमेस्टिया की, जिसमें ब्रेस्ट एनलार्जमेंट हो जाता है। इसका एक रीज़न होता है कि जो हमारी बॉडी के अंदर एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन का बैलेंस है मर्दों के अंदर, वो बैलेंस बिगड़ जाता है। टेस्टोस्टेरोन कम होने लगता है और एस्ट्रोजन बढ़ने लगता है और इसकी वजह से जो डेवलपमेंट है ब्रेस्ट का वो होना शुरू हो जाता है मर्दों में, जो कि विजुअली दिखने में बहुत गंदा लगता है। और अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपको फेस करने पड़ रही है तो अपने लीवर का टेस्ट कराना ज़रूरी है आपके लिए। पॉइंट नंबर 10, 11 और 12, ये दोनों मैं आपको एक ही साथ बता दे रहा हूँ क्योंकि छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, अलग-अलग, मतलब हेडिंग्स बनाना इसके लिए कोई अप्रोप्रिएट नहीं है और थोड़ा वीडियो भी लंबी हो जाएगी। तो पॉइंट नंबर 10 है कि आपके जो लेग्स हैं या एंकल्स हैं, टखने हैं, उनके अंदर स्वेलिंग अगर आ रही है तो ये लीवर की तरफ इशारा करती है, लीवर के डैमेज की तरफ इशारा करती है। इसके अलावा अगर आपको ब्लोटिंग हर समय रहती है, ब्लोटिंग का मतलब है कि अफारा होना, बिना मतलब कोई बहुत बड़ा आपने खाना नहीं खाया, बहुत फैटी खाना नहीं खाया, कहीं दावत में कुछ नहीं खाया, लेकिन स्टिल आपको थोड़ा सा खाना खाने के बावजूद भी लगता है कि मेरा पेट तो एकदम फट जाएगा, गैस बहुत ज़्यादा बन रही है, या आपको लग रहा है कि ऐसे उल्टी जैसा आएगा और पेट चढ़ जाता है खाना खाने के बाद, इस तरह की अगर शिकायतें होती हैं आपको तो ये भी एक क्लियर कट लक्षण है जो कि आपके लीवर के डैमेज की तरफ इशारा करता है।
Last but not the least, जो आखिरी लक्षण है ये इंपॉर्टेंट है वैसे, बट मे बी आप शायद जानते ही होंगे इसके बारे में कि अगर आपको डार्क यूरिन आ रहा है, आपके यूरिन का कलर अगर डार्क हो रहा है तो वो भी क्लियर कट सिम्टम होता है कि आपके लीवर में प्रॉब्लम चल रही है। वैसे डार्क यूरिन पानी कम पीने से भी आता है, डिहाइड्रेशन से भी आता है, गर्मियों में अक्सर देखने को मिलता है, तो वो अलग चीज़ है। उस केस में आपको पता चल जाएगा कि भाई गर्मी है और यूरिन कम आ रहा है, यूरिन कॉन्सेंट्रेटेड आ रहा है, उस केस में येलो है। बट अगर आपको यूरिन तो बार बार आ रहा है, नॉर्मल आ रहा है, आप पानी भी खूब सारा पी रहे हैं और बावजूद इसके आपका जो यूरिन है वो डार्क कलर का है, तो ये आपके लिवर डैमेज की तरफ इशारा करता है। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो आपको पता है क्या करना है, सब्सक्राइब का बटन प्रेस करिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि आने वाले टाइम में भी वीडियोस देख सकें। कोई क्वेश्चन अगर आपका है इससे रिलेटेड तो मुझसे पूछिए कमेंट सेक्शन में, या फिर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करिए, वहाँ आप डायरेक्टली डीएम मुझे कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा आपके सभी सवालों का जवाब देने की। तो चलिए इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं आपसे फिर मिलूंगा इसी जगह इसी चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy hamesha.